हालो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंड्स इस वीडियो क्लास में हम डिसक्रस करेंगे के प्रिवेस यर पेपर और इन कोस्टिन्स की मदद से आपको काफी बेनिफिट्स होंगे एक तो बेनिफिट्स यह होगा कि आपको सीजील टुजज़न एटीन में किस तरह के कोस्टिन्स आएंगे क्या लेबल उनका रहेगा इसका बहुत अच्छा एडिया लगेगा और प्रिम अपच्छिस कुश्टन आते हैं तो इंडिरेक्टली आपके सारे सेक्षंस इंग्रिश के सारे सेक्षंस भी इसमें आपके कबर होते रहेंगे चाहे वो फिलर्स हो चाहे आर्सी हो चाहे पर जंबल हो चाहे क्लोस टेस्ट हो सारे सेक्षंस आपके कबर होते और SSE exams में देखिए grammar और vocabulary पर आपको थोड़ा कम focus करना है main आपको जो focus करना है वो आपको RC, close test और पेरा जंबल पर करना है spotting error और grammar और vocabulary पर भी आपको focus करना है लेकिन ज़्यादा focus आपको पेरा जंबल, close test और RC पर करना है क्योंकि इनके जो questions होते हैं वो काफी tricky questions होते हैं और student के जो marks कटते हैं वो इनी तीन sections में कटते हैं तो इसलिए निश्चित रूप से आपको grammar भी पढ़ना है vocabulary भी पढ़ना है लेकिन RC, close test और पेरा जंबल पर आपको ज़्यादा focus करना है तो इस चीज़ को आप ध्यान रखे और ये question number one हम देखते हैं spotting error का spotting error के questions particularly pre में एकदम basic और simple questions आते हैं उसमें कुछ भी कठे नहीं होता जैसे यदि आप इस question को देखें तो two के बाद यहाँ पर man दिया हुआ है two के बाद man नहीं आएगा two के बाद man आएगा और ये सही है war यहाँ पर सही है क्योंकि ये plural helping warp है तो ये सही है quarreling with one another आप देखें ये जो path है ये इस में पूरी तरीके से गलत है क्योंकि दो व्यक्तिय वस्तू के लिए हम each other का प्रियोग करते हैं दो से ज़्यादा के लिए one another का प्रियोग करते हैं हाला कि current English में ये चीज अब accept हो रही है कि two के लिए भी हम one another का प्रियोग करते हैं लेकिन SSC ने इस pattern को गलत माना है और इस word को गलत माना है तो इसलिए यहाँ पर आपका जो answer होगा वो भी इसमें आपका सही answer होगा और एक trick मैं आपको और बता रहा हूँ जैसे ही आप किसी भी error को spot करते हैं बस वहीं पर आपको रुख जाना है पूरा question पढ़ने ही जरूवत नहीं है पूरा question आपको तभी पढ़ना है जब आपको question समझ में नहीं आ रहा है यदि आप 100% sure है कि यहाँ पर यही error है तो इस error को tick करके आगे बढ़ना है क्योंकि time management का जो role रहता है exam में वो बहुत ही जादा important रहता है चले आगे देखते है everybody knows तो everybody यहाँ पर singular है तो इसके साथ knows जो लगा है यह सही है यहाँ पर ठीक है भूटान is the most peaceful of all other countries of the world अदर का प्रयोग हम कहां करते हैं अदर का प्रयोग हम comparative degree में करते हैं लेकिन यहाँ हम comparative degree का use नहीं कर रहे हैं यहाँ हम यह बता रहे हैं कि भूटान जो है वो पूरे word में सबसे ज़्यादा peaceful countries में से एक है भूटान is the most peaceful of और off के बाद भी हम all लगाते हैं off के बाद हम all other नहीं लगाते cable all लगाते हैं तो इसलिए other जो है यह word यहाँ पर extra है ठीक है और इसलिए इसमें जो सही option होगा भूटान is the most peaceful of all countries तो इस तरीके से आप basics को भी समझते हुँ चलिए तभी आपको spotting error भी कर पाएंगे आप और जो sentence improvement के question होते हैं उनको भी आप effectively कर पाएंगे most peaceful of all countries यहाँ पर होगा ठीक है तो C इसमें आपका answer होगा question number third हम देखते हैं higher you climb the more difficult it to breathe मतलब जैसे जैसे आप ऊपर चलते जाते हैं वैसे वैसे आपके लिए सांस लेना breathe मतलब सांस लेना इसको हम breathe पढ़ेंगे और जो सांस जो noun है उसको हम breath पढ़ेंगे ठीक है इसको हम breathing बोलते हैं breathe चुकि यहाँ पर two लगा हुआ है इसलिए यह verb है और वर्ब को हम breathe पढ़ेंगे अब देखिए इस तरह के sentences में एक तो comparative degree का हम प्रियोग करते हैं तो यहाँ पर comparative degree का प्रियोग किया है यहाँ पर भी comparative degree का प्रियोग किया है इसमें examiner कभी कभी ऐसे भी बोलता है कि यहाँ से देखिए इसमें कुछ दो-तिन रूल में आपको बता रहा हूँ इसमें दोनों ही clauses में आपको दाका प्रियोग करना पड़ेगा यहाँ पर भी और यहाँ पर भी यह एक रूल है और दोनों ही जगे दोनों ही clauses में आपको comparative degree का प्रियोग करना पड़ेगा यहाँ पर भी और यहाँ पर भी ऐसा नहीं कि एक जगे comparative कर दिया और एक जगे superlative कर दिया तो चुकि इसमें V1 का हमने इस्तेमाल किया है वर्ब की first form का प्रियोग इसमें हमने किया है तो इसलिए हम एस याइस नहीं लगाएंगे लेकिन यहाँ पर जो noun है जो pronoun है वो singular है इसलिए यहाँ पर जो verb आएगी वो present simple tense में आएगी और इसमें एस लगेगा ठीक है तो यहाँ पर आपका जो सही option जो होगा वो होगा becomes the higher you climb the more difficult it becomes to breathe become नहीं होगा इसमें becomes होगा और बाकी के जो सारे options है वो पूरी तरीके से गलत हैं इसमें question number four देखते है नेहा has been crying morning देखी कितना simple question है इसमें तो कुछ करना ही नहीं है इसमें तो मुझे लगता है कि 100 में से 99 student इसको सही करके आएंगे चुकि यह present perfect tense है हम point of time के लिए since का प्रयोग करते हैं और period of time समय का जो duration है जैसे चार दिन पाँच दिन छे मईने एक साल यह होता है duration ठीक है तो duration के लिए हम लगाते है for और जो fix time है जो point of time है जैसे एक बज़े से दो बज़े से तीन बज़े से ठीक है या कल से या सौंबार से या जन्वरी से इसमें हम लगाते हैं since क्योंकि ये fix time को indicate करते हैं ये point of time को indicate करते हैं तो इसलिए यहाँ पर आपका जो सही answer होगा वो होगा आपका see that is since यहाँ पर आपको synonym या similar words बताने हैं और opulent, opulent का क्या रथ है अपुलेंट का रथ होता है जिसके पास काफी पैसा है जो संब्रद साली है और जो rich है तो इसमें यहाँ पर आपका answer होगा rich fake का रथ होता है नकली, gloomy का रथ होता है उदास और selfish ठीक है तो यहाँ पर आपका similar word जो होगा, opulent का रथ होगा rich moros यह भी बहुत common word है और moros का रथ होता है दुखी या उदास और gloomy यहाँ पर इसका सही answer होगा, flatter का रथ होता है चापलूसी करना, friendly और savi का क्या रथ है, savi का रथ होता है कि किसी चीज के प्रती interest होना, जैसे यदि मैं बोलता हूँ computer savi, तो मतलब उसका computer में जुकाब है, या computer में उसका natural aptitude है, तो यहाँ पर आपका सही जो answer होगा, वो होगा B यहाँ पर आपको antonym बताना है इर्क का रथ होता है, जैसे हम बोलते इर्कसम वह है बहुत, इर्कसम है, he is इर्कसम person, तो इर्कसम का रथ होता है कि इर्रीटेट करने वाला ठीक है, तो इर्रीटेट तो इसका synonym होगा, लेकिन हमें synonym नहीं देखना है हमें देखना है antonym, तो please, irritate का antonym जो होगा वो होगा, please discourage का रथ होता है किसी को हतोत साहित करना ठीक है, किसी के confidence को down करना, और attract का रथ होता है आकरशित करना, next हम देखते है grotesque, यह एक अच्छा word है grotesque का रथ होता है, जो shape और size में, जो physical look में थोड़ा सा odd या अजीब सा है, ठीक है उसको हम बोलते हैं grotesque तो यहाँ पर आपको अंटोनिम चाहिए, तो अंटोनिम grotesque का जो होगा, वो होगा, plain plain का रथ होता है, grotesque का रथ होता है, एक दम अजीब सा, ठीक है, तो queer का रथ होता है, अजीब, queer एक्छिली सका सनोनिम हो सकता है, यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा, वो होगा, plain, जो grotesque नहीं है, वो plain होता है, कुछ idioms देखते हैं, यह हम discuss कर रहे हैं, real question, जो 5 अगस्ट 2017 को morning shift में, SSC CGL 2017 को pre मैं पूछे गए हैं, तो यह real questions हैं, यह questions मैंने किसी book से नहीं लिए हैं, यह अपने बनाए हुए question नहीं है, यह real question है, और इसी तरीके के questions आप से 2018 में पूछे जा सकते हैं, to keep the wolf from the door, to keep the wolf from the door का अर्थ होता है, कि जो भुक मरी है, उसको दूर रखना, कोई विक्ति बहुत गरीब है, उसके पास पैसे नहीं है, और भुका मर सकता है, उसको खाना नहीं मिलता है, तो उस चीज को avoid करना, to keep the wolf from the door का मतलब होता है, avoid starvation, starvation का अर्थ होता है, भुक मरी, तो ए, इसमें आपका सही आंसर आपका होगा, crack the deal, मतलब एक सौदा करना, entry, entry prohibited, मतलब entry को रोक देना, और have a pleasant tour, ठीक है, तो ये सारी चीज़ेंस में नहीं होगी, इसका सही आंसर होगा, avoid starvation, teething problems क्या होती है, teething problems होती है, जब हम कोई भी project, कोई भी business, या कोई भी काम शुरू करते हैं, तो जो initial problems आती है, जो basic initial problems आती हैं, जैसे हमें employee नहीं मिल पा रहे हैं, हमारे पास sufficient fund नहीं है, हमारे पास हमको सही location पे office नहीं मिल पा रहा है, तो कोई भी business हम जब शुरू करते हैं, या कोई भी project जब हम सुरू करते हैं, तो जो initial problems होती है, that is called teething problems, जैसे बच्चे को, बच्चा जब छोटा बच्चा होता है, तो इसके दांत निकलते हैं, वो रोता है, और इसको को काफी सरी problems होती है, तो that is similar to the problems at the start of a project, तो यहाँ पर आपका सही answer होगा, B, देखे, यह है sentence improvement के question, she did not like to have coffee, और देखे, यह होते हैं, short responses, ठीक है, short responses, जैसे question tags होते हैं, तो इसको आप पूरा समझने के लिए, हमारा जो question tag का video है, उसको आप ज़रूर देख लेना, तो, she did not like to have coffee, मतलब उसको coffee, पीना या coffee लेना उसको पसंद नहीं था, और मुझे भी पसंद नहीं था, यहाँ पर हमने उसीच को repeat किया है, तो इस तरह के sentences में हम पहले negative word not लगाते हैं, उसके बाद हम helping word लगाते हैं, और उसके बाद हम subject लगाते हैं, ठीक है, affirmative यदि यह sentence होगा, तो इसमें हम so लगाते हैं यहाँ पर, जैसे यदि कोई व्यक्ति कहता है, कि मुझे चाय पसंद है, और उसके बाद मैं बोलता हूँ कि मुझे भी पसंद है, ठीक है, तो मैं बोलूँगा, so do I, I like coffee and so do I, मतलब मुझे भी पसंद है, और यदि यह negative हो, तो यहाँ पर हम nor लगाते हैं, लेकिन जो structure होता है, जो sentence pattern होता है, नौर उसके बाद helping बर, उसके बाद subject, नौर डिड़ आई, यह इसका सही answer यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर आपका सही answer होगा B, और इस तरह के questions में, एक no improvement का option भी आपको मिलता है, तो no improvement का मतलब है, कि यदि question पहले से ही सही है, तो उसमें आपको, आपको D option आपको लगाना है, question number 12 देखते हैं, ताज महल is a worth seeing monument in Agra, देखें, इस तरह के structure में, worth जो word है वो पहले आता है, और उसके बाद A&G form आती है, a monument worth seeing, मतलब एक ऐसा monument जो देखने लाइक है, यदि आप बोलता हूं worth reading, तो मतलब ये चीज़ पढ़ने लाइक है, a book worth reading, ठीक है, तो इसमें noun पहले आती है, उसके बाद हम worth लगाते हैं, और उसके बाद ing form लगाते हैं, ये इसका structure रहता है, और इसमें आपका सही answer होगा, B, ये important question है, question 13 देखते हैं, that which cannot be correct किरिए, ये one word substitution क्यों हैं, कोई भी ऐसी चीज, जिसको सही नहीं किया जा सकता, जिसको correct नहीं किया जा सकता, उसको हम क्या बोलेंगे, ये question काफी बाद repeat हुआ है, CGL में, और इसको हम बोलेंगे, incorrigible, incorrigible यहां पर आपका सही answer होगा, impregnable, मतलब जिसको आटेक नहीं कर सकते, उसको हम बोलते, impregnable, emulation होता है, अपने आपको जला लेना, जिसको हम आत्म दाह बोलते हैं, emulation, ठीक है, और hospitable मतलब जो, महमान नवाजी का शौकीन है, उसको हम बोलते हॉस्पिटेबल, तो सही answer आपका जो होगा, वो होगा, C that is incorrigible, that which cannot be corrected, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जिसको सही नहीं किया जा सकता, कोई भी गलती, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको सही नहीं किया सकता, उसको हम बोलते हैं, incorrigible, incorrigible, इन words की, आप स्पेलिंग भी देख लेना, इन words की स्पेलिंग भी पूछी जाती है, impregnable हुआ, emolation हुआ, जिसमें I और E होती है, वो स्पेलिंग्स काफी important रहती है, या जिसमें double letter आता है, वो स्पेलिंग्स काफी important रहती है, SST exams के लिए, question 14 देखते हैं, a person who is blamed for the wrong doing of others, मतलब इसको हम हिंदी में बोलते हैं, बली का बकरा, किसी व्यक्ती ने गल्ती की, और उसका आरोब किसी दूसरे व्यक्ती के ऊपर लगा दिया, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, बली का बकरा, या escape goat, escape goat is the right word, इसके goat हम उसको बोलेंगे, phlegmatic का क्या आर्थ है, phlegmatic मतलब जो indifferent है, जो शांत है, जो unconcern है, उसको हम बोलते हैं, phlegmatic, ठीक है, capture, जो capture कर लेता है, बरसर का क्या मतलब है, a person who manages the financial affairs of a college or school, ठीक है, तो बरसर का आर्थ होता है, जो financial affairs को देखता है, college या school में, इन सभी words के meaning थोड़ा सा detail में, आप Google पर भी search कर सकते हैं, ताकि आपको इनके काफी options भी देखने को मिलेंगे, next word हम देखते हैं, select the incorrectly spelled word, देखे, मैंने आपको बताया था, कि E और I, E और I वाले word जो होते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं, conceive, C-O-N-C-E-I-V-E, सही है, laser इसमें सही है, rain, यानि जो आपका kingdom जो होता है, उसको हम बोलते हैं, और knees में, actually I पहले आता है, N-E-I-C-E नहीं होगा, ठीक है, N-I-E-C-E होगा, तो इसलिए यहाँ पर, सही आंसर होगा, आपका C, यहाँ पर, दिखते हैं, कौन सी spelling, incorrectly spelled word, irrelevant में A आता है, irrelevant, यहाँ पर E आता है, यहाँ पर E आता है, यहाँ पर A आता है, irrelevant की spelling तो सही है, perishable सही है, tangible सही है, dictionary, D-I-C-T-I-O-N-A-R-Y होता है, actually, यहाँ पर A आएगा, तो यहाँ पर आपका आणसर हो जाएगा, A, देखे, यह पर जंबल के question है, और इस पर आपको विशेश ध्यान देना है, इसके कुछ basic tricks में आपको बताता हूँ, देखे, पर जंबल एक logic का आपका test है, और इसमें आप हमेशा ध्यान रखिए, जो पर जंबल start होता है, वो किसी title word से start होता है, एक तो आप यह याद रखिए, ठीक है, however, या किसी और दूसरे conjunction से, या for example, इस तरह के word से पर जंबल start नहीं होता है, पर जंबल normally किसी noun से start होता है, या किसी title word से start होता है, तो सबसे पहले आपको noun वाला जो sentence है, वो देखना है, और उस noun को जो replace करेगा, वो होगा pronoun, तो noun के बाद pronoun वाला sentence connect होगा, ठीक है, noun, pronoun, noun, pronoun, इस तरह के से आपको देखना है, यह एक normal fundamental में आपको बता रहा हूं इसका, अब देखें, यहाँ पर, यहाँ पर देखें, कोई story शुरू हो रही है, one day, one dull dark day in autumn, I was traveling on horseback through a dreary stretch of countryside, मतलब एक गहरी रात थी, पतिजड की और उसमें मैं travel कर रहा था, horseback, गोड़े की पीट पर बैटके, एक डराबनी, डराबने गाउं से गुजर रहा था, यह डराबनी रास्ते से में गुजर रहा था, यह sentence का मतलब है, ठीक है, तो चूकी, यहाँ से story शुरू हो रही है, यह sentence first हो सकता है, देखे, pronoun वाले sentence नॉर्मली first नहीं होते हैं, इसमें pronoun दिया है, तो यह first नहीं हो सकता, इसमें pronoun दिया है, देखे, यह first नहीं हो सकता, जो phrases हम इस्तेमाल करते हैं, वो भी first नहीं होते, क्योंकि वो sentence का extension होते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर story शुरू हो रही है, तो यह sentence हो जाएगा आपका first, ठीक है, जब वो रास्ते से गुज़ात राता तो, इसके बाद क्या हुआ, वो होगा extension, तो इसके बाद हम यह वाला sentence बोल सकते हैं, at nightfall, मतलब जैसे ही रात हुई, I came inside of the house of Usher, मैं Usher के घर में, मैंने शर्ण ली, शर्ण ली, तो यह होगा आपका second sentence, इसके बाद यह बता रहा है के अशर कौन था, this was the house of Roderick Usher, who had been my childhood pal, यह अशर का घर था, जो की मेरा बच्पन से दोस्ट था, तो यह हो गया आपका तीसरा sentence, और इसके बाद आजाएगा यह वाला sentence, तो यहाँ पर आपका sequence बन जाएगा, QSRP, QSRP इसमें आपका sentence, आपका C इसमें सही आंसर आपका होगा, question number 8 देखते हैं, इसमें भी देखिए पहले नाउन को हम लेंगे, according to various estimates यह sentence फस्ट नहीं होगा, a common German practice यह हो सकता है, क्योंकि इसमें नाउन दिया है, common German practice, for example वाला sentence फस्ट नहीं होगा, the term लपंका यह भी फस्ट नहीं होगा, क्योंकि इससे पहले इसका reference आएगा, हम किसी term को बाद में समझाएंगे, पहले इसका reference देएंगे, तो इसलिए यह sentence इसमें फस्ट हो सकता है, अ common German practice is in occupied Poland, was to round up random civilians on the street of Polish street, एक common German practice थी occupied Poland, पोलेंड में जर्मन ने, जर्मनी ने पोलेंड को occupied कर लिया था, और एक common practice थी, कि वहाँ पर जो civilians थी, उनको इखटा कर लिया जाता था, वहाँ पर उनको परिश किया जाता था, जैसे अंग्रेज करते थे भारत में, तो यह common practice हुई, ठीक हैं, और यहाँ पर मैं थोड़ा साथ ट्रिकी एक fundamental आपको बता रहा हूँ, कि जो common German practice थी, जिसमें round up किया जाता था, पॉलिश लोगों को, उस round up के process को हम लापंका बोलते हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी knowledge आपको चाहिए, तो इसके लिए यह sentence इसमें second हो जाएगा आपका, और यहाँ पर हम यह भी कर सकते हैं, यह देखिए, P और R एक mandatory pair बना रहा है, क्योंकि यहाँ पर हमने कुछ facts दिये हैं, अपर यहाँ पर हम इसका एक फैक्ट को extension कर रहे हैं यहाँ पर, कि यह जो practice थी, बीच में चार सो विक्टिम्स थे इस practice के, और यहाँ पर उसका example दिया है, ठीक है, तो PR आपका हो जाएगा, QSPR, QSPR आपका इसमें सही option हो जाएगा, तो इस तरीके से इनकी आप जितनी ज़्यादा practice करेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसमें कुछ basic fundamentals को आपको याद रखना है, पहले now ना आएगा, उसके बाद pro now ना आएगा, और mandatory pair आपको बनाना है, इस basic चीज़ें आपको याद रखना है, noun or pronoun का जो fundamental है, वो बहुत ही important है, और इसमें conjunction का भी कभी कभी use होता है, कि इस sentence के साथ कौन सा sentence आपका आएगा, तो इसकी practice में आपको काफी कराऊँगा, तो उसके लिए आप निश्चिनत रहें, बस इन fundamentals को आप एपलाई करना है आपको, यह noun आएगा पहले, उसके बाद pronoun आएगा, और mandatory pair आपको create करना है, बतलब logically connected pair आपको create करना है, तो यह change the voice है, देखें, CGL में, SSE exams में voice के sentences आते हैं, particularly means में तो बहुत ही ज़्यादा आते हैं, चली-चली sentence आते हैं, voice के और narration के, और इसमें SSE आपको बताएगा नहीं कि इसको active से passive में करना है, या passive से active में करना है, वो आपको पैचलना पड़ेगा, यदि passive है, तो आपको active में change करना है, और active है, तो आपको passive में change करना है, अब चुक्कि यहाँ पर एक एजेंट लगा हुआ है, बाइफ्रेज यहाँ पर लगा हुआ है, और बाइफ्रेज को हम यूज करते हैं passive वोइस में, तो यह sentence जो है, यह passive वोइस है, इसको आपको active में change करना है, तो यहाँ पर में आ जाएगा इसमें, मतलब एक elephant की साहिता, यहाँ तक एक चीटी के दोरा भी की जा सकती है, an elephant may be helped, even by an ant, मतलब यहाँ तक एक चीटी भी, happy की साहिता कर सकती है, तो even an ant may help an elephant, इसमें चुकि may be है, तो यहाँ पर may आएगा, even को हम जिस word के पहले लगाएंगे, उसी word को वो qualify करेगा, इसको आप ध्यान रखें, even को और to को, जैसे यहाँ यह sentence आप करते हैं, an ant may even help, मतलब इस sentence का मतलब क्या हुआ, इस sentence का मतलब यह हुआ, कि ant जो है, वो काफी काम कर सकती है, और वो साहिता का काम भी कर सकती है, an ant may even help, मतलब यहाँ पर हम ant के, ant क्या का काम कर सकती है, यह बता रहे हैं, तो यह sentence का जो आर्थ निकलेगा, वो गलत निकलेगा, इस sentence में हम बता रहे हैं, कि एक चीटी भी, elephant की साहिता कर सकती है, ठीक है, तो हाला कि यह sentence भी grammatically सही है, लेकिन even की जो position है, और यहाँ पर आपका आंसर होगा, C, even an ant may help an elephant, यह है narration का sentence, please do not cry, he said, तो चुकि इसमें please लगा हुआ है, और यह imperative sentence है, तो इसमें हम, चुकि यह negative sentence है, इसलिए हम not to का प्रयोग करेंगे, he begged me not to cry, तो इसका सही answer आपका, यह हो जाएगा, please हम नहीं लगाते, direct narration में जो please होता है, उसको हम indirect narration में use नहीं करते, उसकी जगह requested या begged जैसे सब शब्दों का हम प्रयोग करते हैं, और चुकि यह negative word है, इसलिए यहाँ पर हम not to cry का इस्तेमाल करेंगे, यह close test है, और इसको हम पढ़ते हैं, निखते हैं, the lecture could be enhanced, could be enhanced, मतलब उसको बढ़ाया जा सकता है, किस चीज को बढ़ाया जा सकता है, lecture, lecture की किस चीज को बढ़ाया जा सकता है, lecture could be enhanced, मतलब lecture की, lecture दे सम्मंदित यहाँ पर एक चीज है, उस चीज को बढ़ाया जा सकता है, by introducing the lecture with a brief review of the work, ठीक है, हम कैसे बढ़ा सकते हैं उस चीज को, lecture का brief review करके, उसका जो work है, उसमर जो पढ़ाया जाना है, उसका brief review करके, तो यहाँ पर क्या word आएगा, यहाँ पर आएगा effectiveness, the effectiveness of lecture, मतलब उसकी यो प्रभाव शील्टा है, ठीक है, the effectiveness of lecture could be enhanced by introducing the lecture, इसलिए यहां पर आएगा, मतलब हम लेक्चर देने से पहले उसके पहले जो वर्क होगा, लेक्चर को क्लास में जाने से पहले, लेक्चर को देने से पहले, उसकी जो तैयारी होगी वो लेक्चर से पहले होगी, जो वर्क होगा वो लेक्चर से पहले होगा, तो इसलिए यहा the effectiveness of lecture could be enhanced by introducing the lecture with a brief review of the work preceding it should also be indicated how the days lecture यहाँ पर क्या लगा सकते है चुकि into दिया है यहाँ पर lecture के बाद how the days lecture into the course pattern यहाँ पर हमें यह भी देखना पड़ेगा कि course pattern के according lecture है या नहीं उसमें वो fit होता है या नहीं तो इसलिए यहाँ पर fit word जो होगा वो सही होगा how the days lecture fits into the course pattern a lecture should be presented in one unbroken discourse unless exceptionally interesting यहाँ पर आपको एक निगेटिव वर्ड चाहिए a lecture और यहाँ पर निगेटिव वर्ड जो है वो है seldom a lecture should seldom be presented in one unbroken discourse ठीक है ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए यहाँ पर उसका effect दिखाया है a lecture strains the a lecture strains the capacity of a concentrated listening यहाँ पर capacity होती है छमता होती है concentrated listening causing intermittent watering of attention and loss of continuity in the thought mind की एक capacity होती है mind के साथ यहाँ पर हम mind की capacity की बात कर रहे है इसलिए capacity words में बिलकुल सही इस्तेमाल होगा तो थोड़ा सा आपको logic इस्तेमाल करना है और ज्यादा से यादा practice आपको इसकी करनी है और logic और vocabulary यह चीए आपको इसमें apply करनी है I hope कि आपको यह समझ में आया होगा यदि नहीं समझ में आया है पूरा video class तो आपको इसको फिर से देखे आपको अच्छे तरीके से यह सारी classes आपको समझ में आएंगी कोई भी आप feedback आप देना चाहते हैं तो इस email id पर आप दे सकते हैं और whatsapp पर भी feedback लेगा link आप मुझसे contact कर सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आपसे मिलूँगा next video class में thank you